Hello everyone, thank you for clicking this video. दोस्तों, अवध विश्वविद्यालय b.Ed 1st year के first paper knowledge and curriculum के 2021 के question paper हम सॉल्व कर रहे थे, जिसके कुछ क्वेश्चंस हमने प्रीवियस वीडियो में सॉल्व कर रखा है। उसके जो बाकी बचे क्वेश्चन है इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी हो तो देख लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जो वीडियो, जो क्वेश्चंस बच गए थे उसको हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। Thank you so much for coming back. दोस्तों, छठवें प्रश्न की तरफ। छठवां यहाँ पे प्रश्न पूछा गया, डिफाइन सोशियोलॉजी, समाजशास्त्र को परिभाषित करिए। तो बड़े ही आसान शब्दों में यहाँ पे एक मनोवैज्ञानिक है वर्ड, वर्ड ने बड़ा अच्छा डेफिनेशन दे दिया था, समाजशास्त्र समाज का विज्ञान है। ठीक है, according to Ward sociology is the science of society. हो गया। एक और देख लेते हैं। देखिए, एक नंबर के प्रश्न में दो बहुत है, दो बहुत, अगर एक बड़ा डेफिनेशन लिख रहे हैं एक काफ़ी है, छोटा है तो दो कर लीजिए। ठीक है, ऑडम के अनुसार समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो समाज का अध्ययन कराता है। According to Odum sociology is the science that studies society. हो गई बात, समाज का संस वैज्ञानिक अध्ययन समाजशास्त्र कहलाता है। ठीक है, ये हो गया छठा प्रश्न। चलते हैं दोस्तों सातवें प्रश्न की तरफ। One, what is seventh one, पाठ्यक्रम के कोई दो सिद्धांत बताइए, any two principles of curriculum. तो यहाँ दोस्तों किस कुछ किताबों में चौदह करिकुलम के सिद्धांत हैं, कुछ में आठ हैं, और यहाँ पे बस दो पूछा जा रहा है। तो दो करिकुलम के सिद्धांत ये हैं कि पाठ्यक्रम किस प्रकार होना चाहिए। करिकुलम निर्माण के सिद्धांत हो या करिकुलम के सिद्धांत हो, एक होता है लचीलेपन का सिद्धांत, द प्रिंसिपल ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी, ये आसान है। इसके अलावा है विद, सॉरी विद्यार्थी केंद्रित स्टूडेंट सेंटर्ड करिकुलम। ठीक है, एक होता है टीचर सेंटर्ड, शिक्षक केंद्रित पाठ्यक्रम। और इसके अलावा दोस्तों होता है उपयोगिता का सिद्धांत, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी। तो बहुत सारे सिद्धांत हैं, इसमें से कोई दो लिख लीजिए। आप यूं लिख सकते हैं principles of flexibility, principles of utility, ठीक है, लचीलेपन का सिद्धांत और उपयोगिता के सिद्धांत। ठीक है, इनमें से कोई दो लिख लीजिए। अब नेक्स्ट मूव करते हैं आठवें प्रश्न की तरफ। आठवां बहुत अच्छा प्रश्न है ताकि संस्कृति को परिभाषित कीजिए, डिफाइन कल्चर। बड़ा आसान शब्दों में हम यहाँ पे परिभाषित करेंगे कून के अनुसार, अकॉर्डिंग टू कून, संस्कृति उन विधियों का समुच्चय है जिसमें मनुष्य एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक सीखने के कारण रहता है। वह समुच्चय, वह संपूर्ण समुच्चय जो हम अपनी पीढ़ी से सीखते हैं, अपने पूर्वजों से सीखते हैं, वही तो हमारी संस्कृति बन जाती है। So according to Kuhn the culture is the set of a way in which human beings lives by learning from the one generation to the another generation. तो ये आसान से शब्दों में यहाँ पे परिभाषा हो गई। ठीक है, हम जब कल्चर और डिफरेंट टॉपिक्स पढ़ेंगे ना तो उस पर एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे, बस यहाँ पे सिंपल सा एक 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 नंबर में और कितना लिखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा प्रश्न क्या है, प्रजातांत्रिक मूल्यों का अर्थ, मीनिंग ऑफ डेमोक्रेटिक वैल्यूज। ये भी साधारण सा प्रश्न है कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज जो प्रजा लोकतांत्रिक आपके अधिकार हैं, लोक, लोकतांत्रिक आपके मूल्य हैं, उसका क्या मतलब हुआ, उसका क्या अर्थ हुआ। तो लोकतांत्रिक आसान से शब्दों में यहाँ पे लिख दीजिए। आप, आप इसके बारे में स्वयं लिख सकते हैं। आप इस चीज़ को मेंशन करें कि लोकतांत्रिक दो शब्दों से मिला है, लोक प्लस तांत्रिक, लोक अर्थात लोक और तांत्रिक मतलब शासन। तो लोकतंत्र का क्या अर्थ हुआ, लोगों का लोगों के लिए, सॉरी जनता का जनता के लिए, जनता द्वारा शासन, ये लोकतांत्रिक अर्थ हो गए। इसी इसी चीज़ को लोकतांत्रिक मूल्यों का अर्थ कहते हैं। अपने भाषा में इसको आसान शब्दों में लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिख दिया, आप इसको अपने शब्दों में लिख लीजिए, ठीक है, लोकतांत्रिक शब्द। Last but not the least questions को खत्म करेंगे यहाँ पे। आज आखिरी जो प्रश्न था दोस्तों आपका, इसमें आपका प्रश्न था कि आधुनिकीकरण को परिभाषित कीजिए, डिफाइन मॉडर्नाइजेशंस। मॉडर्नाइजेशन को परिभाषित करना है कि वास्तव में आधुनिकीकरण होता क्या है। तो यहाँ पे हम एक श्याम चरण दुबे जो कि भारतीय मनोवैज्ञानिक है, तो इनके द्वारा हम यहाँ पे परिभाषित कर देते हैं। श्याम चरण दुबे ने बहुत ही बेहतरीन और आसान शब्दों में परिभाषित किया था। आधुनिक आधुनिकीकरण क्या है? आधुनिकीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा पहले से चली आ रही व्यवस्था को तकनीकी के माध्यम से उसमें परिवर्तन लाया जाता है, ठीक है। जो भी व्यवस्थाएं पहले से चली आ रही हैं उसको ट्रेडिशनल कहते हैं, और जब उसमें हम टेक्नोलॉजी के साथ उसमें चेंजेस लाते हैं तो वो मॉडर्नाइजेशन होता है, ठीक है। तो श्यामचरण दुबे की बेस्ट यहाँ पे definition, according to Shyamcharan Dubey modernization is the process by which already existing system is change through technology. So this is what techno sorry modernization mean according to Shyamcharan Dubey. एक और, लेकिन एक नंबर में एक परिभाषा काफ़ी है, अगर आप दो लिख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको अपने समय का भी ख्याल रखना है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से 10 प्रश्न हल हो गए, ठीक है। देखिए मेरी कोशिश क्या थी कि आप किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं और किस प्रकार से इसके जवाब लिखने हैं। एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखिएगा कि एक नंबर का प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, एक नंबर में वो कहते हैं ना कि जितनी मजदूरी उतना काम, और एक नंबर अगर ज़्यादा अगर आप एक्सप्लेन करने लगेंगे तो आपका समय खत्म हो जाएगा, आपके दूसरे प्रश्न छूट जाएंगे। इसलिए इस बात का ख्याल रखिए, जितना बेहतर से बेहतर आप बना के लिख सकते हैं बना के लिखिए। इसको बस समझिए, रटने वाली बात नहीं, बस समझिए, क्योंकि अगर रिपीट हुआ क्वेश्चन तो ये बातें याद होंगी और फिर आप अपने तरीके से लिख सकते हैं। इन सारे प्रश्नों को आप नोट करिए, हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे मैं इसका पीडीएफ टेलीग्राम के चैनल में भेज दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहां से क्लिक करके ज्वाइन करिए। लेकिन इन सारे प्रश्नों को आप एक पन्ने में लिख लीजिए। हम जो भी प्रीवियस के 4-5 साल के प्रश्न हैं उसको ऐसे ही हल करेंगे, और बस अगर आप ऐसे ही देखते रहे ना, आपका बहुत अच्छा पेपर निकल जाएगा, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट देखिए और अपने शब्दों में लिखिए, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको एज it is लिखना है, अपने शब्दों में लिखिए और इन सारे प्रश्नों को अपने दिमाग में रखिए। रटना नहीं है, समझना है और समझ के अपने दिमाग में रखिए ताकि और बेहतर से आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं, ठीक है। तो मेरी बस छोटी सी कोशिश थी कि मैं किस प्रकार से इन चीज़ों को इसका उत्तर लिख सक लिखता हूँ, ठीक है। आप अगर बेहतर लिख सकते हैं और बेहतर लिखिए। बाकी कमेंट में आप मुझे बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये सीरीज़ कैसी लगी। अगर आपका फीडबैक अच्छा होगा तो हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और जितने भी प्रीवियस के क्वेश्चन हैं ना उसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो कमेंट में बताना ना भूलें कि वीडियो कैसी लगी, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन करिए और वहाँ पे आप मुझे मैसेज करेंगे तो मैं आपको पर्सनली वहाँ पे इस चीज़ का पूरे दसों प्रश्न के पीडीएफ आपको भेज दूंगा और जो भी प्रीवियस इसके क्वेश्चन हैं वो मैं आपको भेज दूंगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट मे बी 2020 या 2019 का प्रश्न सॉल्व करेंगे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, शेयर कर दिया करिए, ठीक है। मैंने अभी तक बिल्कुल नहीं कहा कि सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, शेयर कर दीजिए, ठीक है, लोगों तक पहुंचाइए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।